अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my own fabric channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं एक न्यू video लेकर आई हूँ डिज़ाइनिंग के लिए और जो कि आपको पसंद आने वाली है। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। ये कुछ ड्रेसेस हैं मेरे पास, मैं वन बाय वन करके आपको दिखाती जाऊँगी इनके डिज़ाइन। और सबसे पहले मेरा जो आर्टिकल है ये है एम्ब्रॉयडरी वाला, ये विस्कोस लीलन जो होती है ये उसमें है। और ये सारा आगे कढ़ाई का और सितारे का जो है वो काम है। ये फुली एम्ब्रॉयडरी है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसके जो है फैशन पट्टी लगाई है, पाइपिंग करके नीचे फैशन पट्टी सिंपल है, यहाँ पे मैंने पाइपिंग नहीं की, डोरी पाइपिंग जिसे कहते हैं वो मैंने की है। और नेक जो है वो बिल्कुल सिंपल है, गोल है, क्योंकि जो ड्रेस था ये कुछ ज़्यादा ही हैवी था, इस वजह से इसको मैंने ज़्यादा काम नहीं किया। सिर्फ बाजू इसके सिंपल थे तो बाजू पे मैंने आगे डोरी पाइपिंग की है और ये वाला डिज़ाइन बना दिया है, जिसके अंदर से हमें जब बाजू ऐड करेंगे तो ये देखें कितनी खूबसूरत लुक आ जाती है। तो ये इतना ज़्यादा मैंने नहीं किया, ये बिल्कुल सिंपल सा है, सिर्फ बाजू पे ही मैंने हल्का सा डिज़ाइन किया है। ये है इसकी बैक साइड, बैक साइड पे ये छोटे छोटे से फ्लावर है, कढ़ाई वाले एम्ब्रॉयडरी है ये भी, और फैशन पट्टी है वैसे फ्रंट पे भी बैक पे भी। और ये देखिए नीचे जो है ये मैंने फैशन पट्टी लगाई है थ्री इंच चौड़ी, और साइडों पे मैंने पाइपिंग डोरी पाइपिंग की है। तो ये है मेरा पहला ड्रेस। और ये उसका ट्राउज़र है जो कि स्ट्रेट टू बेल्ट जो होता है ट्राउज़र ये वो है। और ये फ्रंट से जो है वो स्ट्रेट होता है, बैक से इलास्टिक होती है। ये सेम मैंने वैसे ही डिज़ाइन की, सॉरी सिलाई किया है। अगर आपने इसकी video देखनी है तो मैं आपको video जो है इंशाल्लाह वो बना दूंगी, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो ये हमारा जो पहला ड्रेस है वो मुकम्मल हो चुका है। अब मैं आपको दिखाती हूँ दूसरा। दूसरा ये जो ड्रेस है ये है लोन का। मैंने जो कपड़े हैं मेरे इनको मैंने प्रेस नहीं किया क्योंकि थोड़ी सी लाइट का मसला था, तो इस वजह से प्रेस नहीं कर पाई। धागे वगैरह भी वैसे ही अभी लगे हैं, तो मैंने सोचा मैं video को जो है वो शूट कर लूँ, क्योंकि कस्टमर जो है वो फिर ड्रेस जो है वो उनके जब सिलाई करते हैं तो वो लेने आ जाते हैं, इसकी वजह से। तो ये मैंने फ्रंट पे जो है ओपन करके पाइपिंग की है और नीचे जो है यहाँ पे मैंने लेस लगा के इसको जॉइंट किया है, अटैच किया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने टिश्यू लगाया है, टिश्यू मैंने डबल करके लगाया है। और यहाँ पे दो ऊपर प्लेट है, फिर लेस है और then दो प्लेट, और नीचे भी मैंने लेस लगाई है। तो ये फ्रंट का सारा है और इस पर कुछ भी नहीं है, बाजू पे भी हल्का सा मैंने डिज़ाइन किया है।
ये देखें, ये वैसे ही मैंने लेस लगाई है, दो प्लेट हैं और नीचे भी लेस है। तो ये बस इसी तरीके से इसका थोड़ा सा डिज़ाइन था, ये आप देख लें। और इसका बैग जो है वो बिल्कुल सिंपल है, फैशन पट्टी नीचे लगाई है, ये आप देखें। ये जब हम नीचे फैशन पट्टी लगाते हैं ना, जो बाहर नज़र नहीं आती, अंदर की तरफ होती है, तो उससे सूट की जो लुक है वो बहुत खूबसूरत आ जाती है। तो इस वजह से मैं दामन पे हमेशा छोटी पट्टी जो है वो अटैच करती हूँ। ये है इसका ट्राउज़र। ट्राउज़र जो है इसके ये आपको यहाँ पे भी धागे वगैरह नज़र आ रहे होंगे। तो माज़रत है कि मैं धागे वगैरह भी नहीं उतार सकी, कुछ टाइम नहीं था। तो यहाँ पे मैंने जो हमारी सेंटर में सिलाई आती है तो वहाँ पे मैंने इस तरीके से ये समोसा बना के तीन तीन वक्फे के साथ लगाए हैं। ये भी स्ट्रेट जो है प्लेन है, आगे से बैक इलास्टिक है। और ये मेरा है तीसरा आर्टिकल। तीसरा आर्टिकल जो है इसका ये खद्दर का सूट है और इस पर मैंने इसकी video पहले भी मैंने अपलोड की है, शॉर्ट video, लेकिन अब मैं आपको डिटेल से भी बता देती हूँ कि इसको मैंने कैसे सिलाई किया है। ये मैंने लूप्स बना के अटैच किए हैं इसके ट्राउज़र के। ये खद्दर का सूट है और इसके जो लूप्स हैं ये भी खद्दर के कपड़े के ही मैंने बनाए हैं। ये बहुत मुश्किल थे बनाने, लेकिन फिर भी मैंने बना लिए। तो ये पट्टी लगा के ऊपर मैंने बटन अटैच किए हैं और ये भी गुम सिलाई में मैंने ये नहीं देखे, नीचे भी मैंने कपड़ा जो है वो अटैच किया है, यहाँ पे भी लूप्स लगा के। तो नीचे भी आप देख सकते हैं, ये देखें साथ में साइड पे मैंने जो डोरी पाइपिंग की है और नीचे मैंने फैशन पट्टी के तौर पे कपड़ा अटैच किया है। तो ये कुछ इसी तरीके से हो जाता है, जब हम नीचे कपड़ा वगैरह लगा लेते हैं तो हमारे लुक, सूट की लुक जो है वो आ, आ जाती है। ये ऊपर से नीचे, कंधे से नीचे तक जो है मैंने ट्वेंटी इंच पे पाइपिंग जो है ये लूप्स बना के लगाए हैं। अगर किसी ने स्क्रीनशॉट लेना है तो वो ले सकता है। ये भी सेम वैसे ही है, बैक जो है इलास्टिक है, फ्रंट है प्लेन है। तो उसके बाद आ जाता है मेरा चौथा जो है आर्टिकल, ये है, ये जस्ट एक शर्ट है। I hope आपको मेरी video जो है डिज़ाइनिंग के साथ आपको पसंद आएगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, क्योंकि इससे हमारी, हमें जो है वो थोड़ा सा हौसला मिल जाता है और शौक़ से हम बना लेते हैं आप लोगों के लिए video. तो बस, और यहाँ पे मैंने सेंटर पे कट लगा के लेस अटैच की है। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्लेट है वो अटैच किए हैं, ये मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए प्लेट है, अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो आप इजीली ले सकते हैं। ये देखें, ये प्ले लगाई है मैंने लेस। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे ये चार, हाँ फोर ही है, ये यहाँ पे मैंने प्लेट्स डाले हैं। ये साइड पे बॉर्डर था, बॉर्डर लगाया है, साथ में टिश्यू था, टिश्यू के भी मैंने बॉर्डर वो सॉरी प्लेट बना के यहाँ पे लगाए हैं। इसको टिश्यू हमेशा फोल्ड करके ना फिर डिज़ाइन किया करें। ये जो डिज़ाइन है ये इसके जो पॉम्पलेट होता है, मतलब कि जो तस्वीर साथ में देते हैं, ये उसके ऊपर बना हुआ था, तो ये सेम मैंने वैसे ही बनाया है।
और इसके मैं आपको दिखा देती हूँ बाजू। स्क्रीन शॉट ले लें, ये डिज़ाइन बहुत देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। ये बाजू है, बाजू पे भी मैंने इसी तरीके से गुम करके जो है वो लेस अटैच की है। नीचे मैंने फैब्रिक अटैच किया, फिर उसके बाद फिर मैंने देन लेस अटैच किया। ये सेम स्लीव्स भी, स्लीव्स का डिज़ाइन भी सेम मैंने वैसे ही बनाया है जैसे पैनल पे बना हुआ था। तस्वीर के ऊपर जैसे बना होता है ना, सेम वैसे ही मैंने बनाया है। अब इसके बाद मैं आपको ये देखें, नीचे फैशन है, नीचे फैशन पट्टी मैंने वैसे ही लगाई है। ये बहुत खूबसूरत है डिज़ाइन जो है। उसके बाद ये एक सिंपल सा फ्रॉक था तो मैंने सोचा ये भी आपसे शेयर कर लूँ। बच्चियों के लिए हम अक्सर ऐसे डिज़ाइन जो है वो करते रहते हैं। ये फ्रंट से मैंने ओपन की है पाइप डोरी पाइपिंग जो होती है वो लगाई है और साथ में मैंने बटन जो है फासले पे रख के अटैच किए हैं। और नीचे भी देखिए आप, ये साइड से ना बॉर्डर था फ्रॉक का, तो वो मैंने कुछ इस तरीके से मैनेज किया है। ये देखें नीचे भी मैंने दो से ढाई या तीन इंच का जो कपड़ा है वो फोल्ड करके लगाया हुआ है। आई होप आपको मेरी video अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। अब मैं आपको मिलूँगी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।